Tula Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 10 April 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 10 April 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है चतुर्दशी, नक्षत्र है पूर्वा भाद्रपद, पक्ष है कृष्ण पक्ष, दिन है शनिवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है छह बज के एक मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छह बज के तैंतालीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे बयालीस मिनट सात सेकंड का। महीना है चैत्र। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के संतावन मिनट एम से बारह बज के पचास मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है छः बज के एक मिनट एम से सात बज के पचास मिनट एम तक। राहु काल शुरू होता है नौ बज के बारह मिनट एम से दस बज के सैंतालीस मिनट एम तक। दिशाशूल है पूरब दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले समय में आपके करियर के क्षेत्र में आपके समय का सपोर्ट आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके करियर के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके करियर में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था, तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके सेहत की बात करें तो सेहत के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर।
एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके बॉडी में ऊर्जा का स्तर बहुत ज़्यादा ऊंचा होगा, जिसके कारण आपकी सेहत के मामलों में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके धन संपत्ति, आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। मित्रों, आने वाले समय में आपको अपने फिजूल खर्ची, अपने फालतू के खर्चों पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने फिजूल खर्ची पर यदि आप कंट्रोल नहीं करते हैं तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है हरा एवं फिरोजी। आपके लिए भाग्यशाली अंक है सात यानी कि सेवन। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको अस्पताल में जाकर या कहीं भी रोगी व्यक्तियों की मदद, रोगी व्यक्तियों की सेवा करनी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय मां दुर्गे कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।